विश्व में लगातार लोग कोरोना वायरस की चपेट में आ रहे हैं। साल 2019 में आई इस महामारी से अब तक दुनिया भर में 35.43 करोड़ लोग संक्रमित हो चुके हैं। इस महामारी से अब तक 56 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हुई, जबकि 9.81 अरब से ज्यादा लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के Centre for System Science and Engineering ने मंगलवार की सुबह अपने नए अपडेट में बताया, वर्तमान वैश्विक मामलों की संख्या 35,43,10,228 हो गई है। वहीं अब तक संक्रमण की चपेट में आने से 56,03,714 लोगों की मौत हो चुकी है। बात करें टीकाकरण की, तो विश्व में अब तक कोरोना के खिलाफ लगभग 981,89,92,958 डोज दी जा चुकी है। CSSC के अनुसार दुनिया के सबसे ज्यादा मामलों में अमेरिका सबसे ज्यादा प्रभावित देश बना हुआ है। अमेरिका में 7,16,45,863 मामले हैं और 8,68,420 मौतें हो चुकी हैं। कोरोना के मामलों में भारत दूसरा सबसे प्रभावित देश है, जहां कोरोना के 3,95,43,328 मामले हैं, जबकि 4,89,848 लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बाद ब्राजील में कोरोना के 2,40,54,405 मामले दर्ज किए गए। 6,23,370 लोगों की मौत अब तक ब्राजील में हो चुकी है। CSSC के आंकड़े के अनुसार 50 लाख से ज्यादा मामले वाले अन्य देश में फ्रांस 1,69,17,220, यूके 1,59,66,838, तुर्की 1,09,47,129, रूस 1,09,23,494, इटली 99,23,678, स्पेन 89,75,458, जर्मनी 87,17,091, अर्जेंटीना 78,62,536, ईरान 62,50,490 और कोलंबिया 57,40,169 है। जिन देशों ने 1 लाख से ज्यादा मौतों का आंकड़ा पार कर लिया उसमें रूस 3,19,536, मैक्सिको 3,03,085, पेरू 2,04,141, यूके 1,54,374, इंडोनेशिया 1,44,220, इटली 1,43,523, Colombia 1,32,240, Iran 1,32,230, France 1,30,013, Argentina 1,19,168, Germany 1,16,723, Ukraine 1,05,791 और पोलैंड 1,03,844 के साथ शामिल है। कोरोना और वैक्सीनेशन से जुड़ी जानकारी से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।